Hello students, welcome to upciss O level series का Lecture 17 है। और पिछले वीडियो में हमने वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम यानी चैप्टर नंबर 3 जो था वो कंप्लीट कर लिया था, जिसमें हमने Libre Office का राइटर कंप्लीट देख लिया था इसमें सिलेबस के अकॉर्डिंग। ठीक है, अब आगे कंटिन्यू करते हैं जो कि अगला चैप्टर है चैप्टर नंबर 4 स्प्रेडशीट प्रोग्राम। ठीक है, तो यहाँ पर स्प्रेडशीट जो प्रोग्राम है ये आपका, अगर हम बात करें Libre Office की तो उसमें जो आपका कैल्सी सॉफ्टवेयर होता है यानी कि कैल्सी सी ए एल सी, वो आपका होता है स्प्रेडशीट प्रोग्राम। और अगर माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो वहाँ पर जो Excel है वो आपका स्प्रेडशीट प्रोग्राम होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने पहले ही बता दिया है कि आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 की जो सीरीज है वो आपको पूरी कंप्लीट देखनी है। ठीक है, तो उसमें हमने एमएस वर्ड जो था वो बता दिया था आपको कि कैसे सीखना है। अब यहाँ पर आपको Excel जो है उसको भी बता देते हैं कि आपको कहाँ से और कैसे सीखना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम यूट्यूब ओपन करते हैं और यहाँ पर हम जो है upciss, ठीक है, चैनल में चलते हैं upciss, और यहाँ पर आपको जाना है प्लेलिस्ट में। ठीक है, यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में जाना है और इसमें आपको जो है ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट Excel 2007 की सीरीज़ मिल जाएगी, इसे आपको ओपन कर लेना है। और इसमें टोटल जो है वो आपके 32 वीडियोस हैं और 32 वीडियोस में यहाँ पर 32 में जो आपके 27 वीडियो हैं ये इंपॉर्टेंट हैं। बाकी यहाँ पर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, आप इन्हें चाहें तो इग्नोर कर सकते हैं या नॉलेज के लिए पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो 27 वीडियो हैं ये आपको पूरे कंप्लीट देख लेने हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आप दो वीडियो पर डे देख लेते हैं तब भी आपका जो है 10 दिन में ये आपका समाप्त हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप माइक्रोसॉफ्ट Excel 2007 जो है इसको आप पढ़ लेते हैं तो इससे बेनिफिट ये होगा कि एक तो ये Excel में आपका पूछा भी जाएगा, दूसरी चीज़ Excel में आपको काफ़ी कुछ नॉलेज हो जाएगी। फिर उसके बाद आप Libre Office का जो Excel यानी कि कैल्सी प्रोग्राम है उसे आप आसानी से चला सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें यहाँ से देख लेनी है। ठीक है, और फिलहाल तो यहाँ पर हम Libre Office का जो आपका कैल्सी यानी स्प्रेडशीट प्रोग्राम है उसको ओपन करते हैं, उसका इंटरफेस आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये राइटर डॉक्यूमेंट है, राइटर डॉक्यूमेंट जो कि हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद अगला नंबर है कैल्सी स्प्रेडशीट, इसको ओपन करते हैं तो ये आपको यहाँ पर एक काम करने के लिए सीट मिलती है जिसमें हम डेटा एंट्री का काम करते हैं मुख्य रूप से। और डेटा एंट्री का मतलब क्या होता है कि आपको कोई भी डेटा किसी कॉलेज का, इंस्टीट्यूट का या किसी कंपनी की एम्प्लॉय का या किसी भी तरह का डेटा आपको मेंटेन करके रखना है, उनके name, father name, contact number या कोई भी डिटेल, तो आप आसानी से यहाँ पर उनको रख सकते हैं। और इसमें कई सारे फीचर्स मिलते हैं जिससे हम अगर कैलकुलेशन करना चाहें कभी डेटा के ऊपर तो कर सकते हैं, उसको सॉर्ट करना है या डेटा को फिल्टर करना हो तो इस तरह के काम यहाँ पर Excel में किए जाते हैं। तो इसलिए डेटा एंट्री के लिए जो सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर है वो आपका Excel होता है, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट का Excel हो जो कि यहाँ पर आपको दिखा देते हैं, ये माइक्रोसॉफ्ट Excel 2013 का है और आप जो सीरीज में सीखेंगे वो 7 का है। तो आपको हमने पहले ही बता दिया है कि 2007 और 13 जो माइक्रोसॉफ्ट का है उसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, मतलब बिल्कुल सेम है, जो भी फॉर्मूले, फंक्शन, ऑप्शन है सारा कुछ सेम है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको 2007 वाला सीख करके आप 13 भी चला लेंगे और जो Libre Office हम यहाँ पर पढ़ाने जा रहे हैं, Libre Office में जो आपका कैल्सी है ये भी आपको आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है, कोई इशू नहीं है। लेकिन आपको पहले वो देख लेना है, Excel के बारे में जानकारी जो है आपको ले लेनी है 2007 से। उसके बाद में यहाँ पर आपको जो Libre Office का कैल्सी है इसे कंटिन्यू करना है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हम एक नज़र नोट्स पर भी डालते हैं। यहाँ पर आपका जो ये स्प्रेडशीट का ये पूरा सिलेबस है, ठीक है, सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम स्प्रेडशीट पढ़ेंगे यानी कैल्सी, और ये यहाँ पर चैप्टर नंबर 4 है। और इसमें यहाँ पर जो है स्प्रेडशीट के बारे में कुछ डेफिनेशंस दी गई हैं जो कि एग्जाम के लिए ज़रूरी हैं। इसमें यहाँ पर बताया गया है स्प्रेडशीट के एलिमेंट यानी कि तत्व। तो यहाँ पर आपका सबसे पहले तो होता है वर्कबुक। वर्कबुक क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर चाहे ये माइक्रोसॉफ्ट का 2013 हो या 7 हो या Libre Office का कैल्सी हो, ठीक है, मतलब ये जो डेफिनेशन आपकी है ये सभी वर्जन पे लागू होती है, ठीक है, चाहे वो Libre Office हो या फिर आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हो, बस कुछ चीज़ें चेंज होंगी। जैसे यहाँ पर कॉलम की संख्या जो होती है, यहाँ पर कॉलम की संख्या 2013 में कुछ अलग होती है और आपके जो कैल्सी है यहाँ पर इनकी संख्या कुछ अलग होती है, बस ये कुछ डिफरेंस होते हैं, बाकी पूरी डेफिनेशन सेम है, ठीक है। आपको बता देंगे क्या अंतर है। फिलहाल यहाँ पर वर्कबुक की बात कर रहे थे, तो वर्कबुक क्या होता है, देखिए जो आपको Excel में काम करने के लिए यहाँ पर मिलती है ये आपकी पूरी होती है वर्कबुक। इसके और भी कई सारे एलिमेंट होते हैं, अभी जब हम इसके अंदर घुसेंगे तब आपको बताएंगे। जैसे यहाँ पर हमको एम एस वर्ड में काम करने के लिए एक पेज मिलता है जिसको बोलते हैं डॉक्यूमेंट पेज, जहाँ पर हम अपनी टाइपिंग करते हैं, ठीक है, तो इसको बोलते हैं डॉक्यूमेंट पेज और इसको जब हम फाइल में जाके सेव करते हैं तो एक डॉक्यूमेंट फाइल बनती है, ठीक है। इसी तरह से जब यहाँ पर हम Excel में अपना काम करने के बाद में जब इसको हम सेव करते हैं तो ये आपकी एक वर्कबुक बनती है, ठीक है, ये आपकी Excel फाइल बनती है जिसको हम बोलते हैं वर्कबुक, ठीक है। तो ये आपकी पूरी वर्कबुक होती है, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2013 हो या फिर आपका कैल्सी हो, ठीक है। तो वर्कबुक क्या होती है आपको पता चल गया होगा। वर्कबुक के बाद अगले नंबर पर है वर्कशीट, ठीक है। तो वर्कशीट क्या होती है, तो वर्कशीट आप जहाँ पर काम करते हैं ये, ठीक है, ये आपकी होती है वर्कशीट। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे सीट 1 लिखा हुआ है और ये आपकी सीट 1 है, तो वर्कबुक के अंदर आपकी वर्कशीट होती है, पूरी आपकी ये वर्कबुक हो गई। जैसे यहाँ पर हम प्लस करते हैं, एक और सीट प्लस कर ली, एक और सीट प्लस कर ली, तो ये आपकी सीट 1 हो गई। इसको हम कह सकते हैं नॉर्मली पेज। जैसे कि एम एस वर्ड में क्या होता है कि यहाँ पर आपके बाद आपके पास एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा पेज होता है, उसी तरह से यहाँ पर आपके पास जो है इसमें सीट के अंदर भी पेजेस होते हैं। ऐसा नहीं है कि ये जो जितनी बड़ी सीट आपको दिख रही है पूरा एक पेज में है, ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको अलग अलग सीट मिल जाती हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपको कॉलेज के जो स्टूडेंट हैं उनका रिकॉर्ड मेंटेन करना है, डेटा एंट्री करनी है, तो कॉलेज जो है तो मान लेते हैं इंटर कॉलेज है, तो इंटर कॉलेज में आपके पास जो है वो मान के चलिए जो है 12 क्लासेस होंगी, ठीक है। तो 12 क्लास होंगी तो उसके लिए आप यहाँ पर 12 सीट बना सकते हैं, ठीक है, 12 सीटें बना लें और अलग अलग सीट पर अलग अलग क्लास का जो डेटा है स्टूडेंटों का वो यहाँ पर आप रख सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपको सीट मिल जाती हैं और ये तीनों सीट जब आप इसको फाइल में जा कर के सेव कर देते हैं, फाइल को सेव करना तो आपको आता ही है, तो यहाँ पर ये तीनों सीटें एक ही वर्कबुक में सेव होती हैं। ऐसा नहीं है कि सीट वन को अलग सेव करेंगे, सीट टू को अलग, सीट थ्री को अलग, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये पूरी एक वर्कबुक होती है जिसके अंदर हमें सीटें मिल जाती हैं, नहीं सीट वन टू थ्री और जितनी चाहे हम यहाँ से प्लस कर सकते हैं। डिलीट करने के लिए सिंपली राइट क्लिक करके यहाँ से हम उसे डिलीट सीट से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये डिलीट भी हो जाएंगी। रीनेम करना हो तो आप सिंपली इसके ऊपर डबल क्लिक करें और यहाँ पर सीट टू की जगह मान लेते हैं इसमें हम एलेवंथ क्लास का डेटा रखेंगे, तो यहाँ पर हमने एलेवंथ लिख दिया, ओके, तो इसका नाम भी बदल गया, ठीक है। फिलहाल ये सब चीज़ें आगे हम डिटेल में देखेंगे। अभी आपको इसका इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि एक्चुअली में हम इसमें किस तरह का काम करते हैं और आगे बताएंगे कि कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है चार्ट सीट, ठीक है। तो चार्ट सीट जो होता है ये भी एक सीट होती है, लेकिन ये ग्राफिकल वे में होती है। तो, तो जब आगे हम चार्ट के बारे में देखेंगे कि चार्ट क्या होता है, तो चार्ट एक्चुअली क्या होता है, किसी भी डेटा को ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट करना जो होता है वो चार्ट के माध्यम से हम करते हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि कई सारे चार्ट देखे होंगे, बार चार्ट होते हैं, लाइन चार्ट होते हैं, पाई चार्ट होते हैं, उनके बारे में हम आगे डिटेल में देखेंगे। अगर आपको चार्ट के बारे में नॉलेज नहीं है तो कोई इशू नहीं, हालांकि हमने 2007 वाली सीरीज में पढ़ाया है, अगर आपने उसको देखा है उसके बाद ये कंटिन्यू कर रहे हैं तो आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं रो की, ठीक है। तो रो क्या होती हैं, तो इसमें यहाँ पर आपके सामने जो वर्कशीट है इसमें आप कॉलम देख पाएंगे टेबल टाइप का, तो इसमें यहाँ पर ये आपकी रो होती हैं, ठीक है। इस तरह से ये आपकी जो है ये रो हैं जो कि आपकी ये हॉरिजेंटल हैं, ठीक है। जो हॉरिजेंटल हैं ये आपकी रो होती हैं और ये आपके कॉलम होते हैं, ये आपके क्या होते हैं, कॉलम होते हैं। तो यहाँ पर ये जो रो होती हैं हर रो का अपना एक एड्रेस होता है। जैसे अगर हम पूछें कि ये कौन सी रो है, कौन से नंबर की रो है, तो आप बोलेंगे यहाँ पर एट नंबर की रो। यहाँ पर आप देख सकते हैं एट लिखा हुआ है, यानी एट नंबर की रो है। और ये कौन सी है, ट्वेल्व है, ये कौन सी है, टेन है, ये सिक्सटीन है, ये थर्टीन है, ये एट है, ये फोर है, ये वन है, ठीक है। तो ये आपकी क्या होती हैं, रो होती हैं। अभी अगर हम आपसे पूछें कि कॉलम कौन सा है तो आप बोलेंगे कॉलम कौन सा है, बी कॉलम है। ध्यान रखना इस बात का क्योंकि इसकी बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है आगे चल के, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका कॉलम कौन सा है, बी कॉलम है। ये आपका कौन सा कॉलम है, सी कॉलम है। ये कौन सा कॉलम है, डी है। अगर हम पूछे रो कौन सी है तो आप बोलेंगे सेवन, और अगर हम पूछे कॉलम कौन सा है तो आप बोलेंगे डी कॉलम है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि क्या पूछा जा रहा है, कॉलम पूछा जा रहा है तो डी, रो पूछी जा रही है तो सेवन, ठीक है। तो दो चीज़ें क्लियर हो गई, रो और कॉलम। तो ये वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है, ये रो होती हैं और यहाँ पर जो रो की संख्या दी गई है वो 2013 की दी गई है कि 2013 वाले में कितनी रो होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका 2013 है, इसमें जो टोटल रो होती हैं आपकी, यानी कि ये जो वन टू थ्री यहाँ पर आपको पता हो गया होगा कि ये रो होती हैं और ये टोटल कितनी रो होती हैं एक सीट में, ठीक है। अगर आप दूसरी सीट लेते हैं तब तो आपको फिर से रो मिल जाती हैं, लेकिन अगर एक सीट की बात करें तो एक सीट में जो आपकी रो होती हैं वो होती हैं दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर और ये दोनों में सेम है। आपका जो 2013 है या 2007 है या फिर आपका स्प्रेडशीट का जो कैल्सी है, तीनों में रो की संख्या सेम है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर ही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम यहाँ पर एक कॉलम को सेलेक्ट करते हैं तो इस तरह से पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं कि हमने जो अभी सेलेक्ट कर रखा है तो ये ऑल सेलेक्ट हो जाता है एक कॉलम। तो ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपने ए वन से लेकर के, यहाँ पर बीच में रेशियो का साइन है, तो ए वन से लेकर के आपने ए दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर इतना आपने सेलेक्ट कर रखा है, यानी कि लास्ट जो रो है वो आपकी दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर नंबर की है। तो टोटल रो इसमें कितनी हो गई, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। इसी तरह से अगर हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट करें तो यहाँ पर जो है उसका पूरा एड्रेस नहीं दिखाता, लेकिन इसमें हम नीचे जा सकते हैं लास्ट में। तो एंड बटन कीबोर्ड से प्रेस करना है एंड, लेकिन ये काम जो है वो सिर्फ 2013 में होगा, कैल्सी में नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको एंड दबाना है, लास्ट में चले जाना है। इस तरह से एंड बटन दबा करके आपको डाउन एरो प्रेस करना, जो एरो कीज होती है उसमें एंड बटन पहले दबाया फिर डाउन एरो, तो आप सबसे लास्ट में आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। और वापस ऊपर जाने के लिए एंड बटन और वापस से एरो, तो आप ऊपर आ जाएंगे। लेकिन ये काम जो है वो आपका इसमें नहीं होता। अगर हम यहाँ पर एंड बटन दबा करके और एरो दबाते हैं तो यहाँ पर ये काम नहीं होता है, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस होते हैं। फिलहाल यहाँ पर आपका रो और कॉलम क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पर अगर कॉलम की बात करें तो इसमें जो कॉलम है 2013 में, ये जो डेफिनेशन लिखी है इसमें ये 2013 की लिखी है, ध्यान रखना, ठीक है। हमने बताया था कि 2013 और Libre Office दोनों से क्वेश्चन आते हैं O level में, तो दोनों चीज़ें आपको क्लियर करनी है। तो यहाँ पर 2013 वाला जो आपका ऑफिस है उसमें सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं आपके। और आपका जो कैल्सी है यानी कि Libre Office का, इसमें आपके सिर्फ 1024 कॉलम होते हैं। कॉलम की संख्या जो है वो डिफरेंट है, ठीक है, ये आप नोट कर लें। कॉलम कितने होते हैं आपके 1024 होते हैं। यहाँ पर अगर हम सेलेक्ट करें किसी कॉलम को, यहाँ पर एक पूरी रो सेलेक्ट करते हैं, देखिए हमने सेलेक्ट कर ली, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए वन से लेकर के ए एम जे वन तक सेलेक्ट है। अब यहाँ पर ए एम जे वन ये क्या है तो आप समझ सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो ए बी सी डी होती हैं ये टोटल कितनी होती हैं, ट्वेंटी सिक्स कैरेक्टर ही होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिर्फ 26 ही कॉलम हो सकते हैं अगर हर कॉलम का नाम जो है वो ए बी सी डी इस तरह से है। तो जब यहाँ पर ये जेड तक समाप्त हो जाता है तो अगला कॉलम जब स्टार्ट होता है तो यहाँ पर आप देखेंगे वो स्टार्ट होता है कुछ इस तरह से ए ए, फिर उसके बाद ए बी, फिर उसके बाद ए सी, फिर ए डी, फिर ये जेड तक जाता है, फिर स्टार्ट होता है बी ए, फिर उसके बाद बी बी, फिर उसके बाद बी सी। तो समझ गए होंगे इस तरह से ये कहाँ तक जाता है, ये जाता है आपका ए एम जे तक। कहाँ तक जाता है आपका, वो जाता है ए एम जे तक। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें 2013 की तो वो तो यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं एक्स एफ डी तक जाता है, जिसमें टोटल सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं। तो ये ए से एक्स एफ डी तक जाता है। और अगर हम बात करें यहाँ पर कैल्सी की तो ये ए से लेकर के ए एम जे तक जाता है और इसमें टोटल एक हज़ार चौबीस कॉलम होते हैं। जो हमने यहाँ पर बोला है वो आप वीडियो को पॉज करके इसका नोट्स बना लें, यानी कि नोट कर लें, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर नोट्स में उसके बाद है सेल। तो यहाँ पर सेल जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझ लें सेल क्या होता है। तो यहाँ पर हम एक ब्लॉक को सेल बोलते हैं। जैसा कि हमने बताया कि ये आपका क्या है, कॉलम है, और ये आपकी क्या है, रो है। यहाँ पर एक ब्लॉक को जो अभी हमने सेलेक्ट कर रखा है ये आपकी सेल होती है, यानी एक खांचे को हम सेल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो सेल होती है, जिस तरह से आपका ये कॉलम का एड्रेस है, ये रो का एड्रेस है, एड्रेस का मतलब उसकी पहचान। जैसे यहाँ पर ये सीट वन है, ये एलेवंथ यानी सीट ये भी है, लेकिन इसका नाम हमने चेंज कर दिया, एलेवंथ कर दिया, ठीक है। तो इसका भी अपनी एक पहचान है कि ये सीट वन है, ये एलेवंथ सीट है, ठीक है। इसी तरह से हर कॉलम का अपना एक एड्रेस है, जैसे ई मतलब इसका जो कॉलम का एड्रेस है वो ई है, इसकी रो का एड्रेस ट्वेल्व है। इसी तरह से सेल का भी एड्रेस होता है, लेकिन सेल का एड्रेस जो होता है वो आपका रो और कॉलम के एड्रेस से मिलके बनता है। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सेल है वो कॉलम और रो से मिलकर के ही तो बनी है। इसी तरह से उसका एड्रेस जो है वो भी आपका कॉलम और रो के एड्रेस से मिलकर बनेगा। तो अभी यहाँ पर अगर हम पूछें कि जिस सेल को हमने सेलेक्ट कर रखा है, सेलेक्ट का मतलब जिसमें हमने क्लिक कर रखा है, इस सेल का एड्रेस क्या है, तो यहाँ पर एक चीज़ बता दें कि जब हम जब भी हम किसी भी सेल को सेलेक्ट करते हैं तो उसका एड्रेस जो है वो ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाता है कि आपका कौन सा कॉलम है और कौन सी रो है, ठीक है। तो इसका जो सेल एड्रेस बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा, एफ थर्टीन। क्या बनेगा? एफ थर्टीन, पहले कॉलम फिर उसके बाद रो, थर्टीन एफ नहीं, ठीक है, एफ थर्टीन। अभी अगर हम पूछें कि अभी हमारा जो है कौन सा सेल सेलेक्ट है, तो एच इलेवन। अभी कौन सा सेलेक्ट है? सी एट। अभी कौन सा सेलेक्ट है? बी सिक्सटीन। अभी कौन सा है? बी टेन। अगर हम पूछें कि यहाँ पर जो है जो फिफ्टी लिखा हुआ है, ये फिफ्टी कौन से आ, सेल में लिखा हुआ है, तो ये किस में लिखा है? ई। इस तरह से माउस को ले जाएंगे ई और फिर आगे चले जाएंगे ई एट, यानी कि ई एट में है, ठीक है। तो जो फिफ्टी लिखा है वो ई एट में है। अगर हम पूछें कि ये जो जी एच लिखा है ये आपका सी सिक्स में है, ठीक है। तो इस चीज़ों को आपको ध्यान रखना है कि सेल एड्रेस क्या होते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है सेल के बारे में, सेल एड्रेस क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फार्मूला और फंक्शन, तो यहाँ पर हम जैसा कि हमने बताया कि Excel यानी कि यहाँ पर आपको एक चीज़ क्लियर कर दे, देखिए हो सकता है कि कभी-कभी हम इसको Excel बोलें, ऐसा इसलिए क्योंकि ऑफिस 2013 पे ज़्यादातर काम होता है, इसलिए जो स्प्रेडशीट प्रोग्राम है उसे नॉर्मली Excel बोल देते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये क्या है, कैल्सी है। Excel जो माइक्रोसॉफ्ट का है वो आपका Excel होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है इस चीज़ को ध्यान रखना है कि ये आपका कैल्सी है, भले ही हम इसको Excel बोलें, ठीक है। तो यहाँ पर ये फार्मूला और ये फंक्शन, ठीक है। तो फार्मूला फंक्शन क्या होते हैं, तो यहाँ पर जो आपका कैल्सी है इसमें हम कैलकुलेशन का भी काम कर सकते हैं। अगर किसी चीज़ को जोड़ना, घटाना, गुणा भाग करना हो या डेटा के साथ में कोई कैलकुलेशन करनी हो तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर फार्मूले और फंक्शन का यूज करते हुए काम कर सकते हैं। अगर हम बात करें फार्मूले की, तो फार्मूले में हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। और बात करें फंक्शन की, तो फंक्शन का काम होता है, जो फंक्शन है वो प्री डिफाइन होते हैं। प्री डिफाइन यानी पहले से ही फंक्शन बनाए गए होते हैं एक काम को करने के लिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर अगर हम एग्जांपल की बात करें तो यहाँ पर देखिए, इसको पहले तो जूम कर देते हैं और यहाँ पर जूम आप जो है यहाँ से कर सकते हैं। नीचे स्टेटस बार है, हमें नहीं लगता कि इसका इंट्रोडक्शन आपको देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने Libre Office का राइटर अच्छे से समझ लिया है तो ये तो समझ ही जाएंगे। नीचे ड्राइंग टूल बार सब वही हैं जो आपके राइटर में थे, ऊपर फॉर्मेटिंग टूल बार हो गया, स्टैंडर्ड टूल बार हो गया। बस यहाँ पर कुछ मेनू जो है, कुछ ऑप्शन चेंज है, जैसे यहाँ पर आपको सीट वाला जो मेनू टैब है ये आपको एक्स्ट्रा मिलता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें, कुछ चीज़ें जो है वो चेंज हैं सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंग, काम के हिसाब से, ठीक है। बाकी चीज़ें लगभग वही हैं जो राइटर में आपको मिली थी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें नहीं लगता कि आपको डिटेल में पढ़ाना होगा। यहाँ पर हम उन चीज़ों पर ज़्यादा कंसंट्रेट करेंगे जो यहाँ पर न्यू हैं, जो ऑप्शन हमने पीछे नहीं पढ़े हैं उनको यहाँ पर हम पूरा कंप्लीट करेंगे।
तो यहाँ पर हम देखते हैं आगे नोट्स में और क्या बचा। तो फार्मूला फंक्शन हमने बता दिया, इसको हम आगे डिटेल में देखेंगे फार्मूले और फंक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल की बात कर रहे थे, तो यहाँ पर हम कुछ नंबर लिखते हैं, जैसे यहाँ पर हमने लिख दिया इस तरह से। अब मान लेते हैं कि इन सभी नंबर को हमें जोड़ना है, ठीक है, या फिर ये तो अभी सिर्फ चार ही नंबर हैं। सपोज करो कि यहाँ पर हमारे सामने एक हज़ार नंबर इसी तरह से लिखे हैं, संख्याएँ लिखी हैं और उन सभी को जोड़ना है। तो यहाँ पर अगर हम इसको कैलकुलेटर से जोड़ेंगे तब भी हमको टाइम लगेगा, क्योंकि एक एक नंबर को हमें वहाँ पर डालना होगा, प्लस का साइन लगाना होगा। लेकिन Excel में ये काम बहुत ही आसान हो जाता है। आपके पास चाहे एक हज़ार नंबर हो, चाहे दो हज़ार नंबर हो, या दो हो या चार हो, कितने भी हों, उसके लिए जोड़ने, अगर आपको जोड़ना है तो उसके लिए फंक्शन होता है। यहाँ पर फंक्शन जो है वो क्या है, कैसे लगाते हैं, उसके बारे में आपको हम बाद में बताएंगे डिटेल में। यहाँ पर हम शॉर्ट में उसको आपको लगा के दिखाते हैं, डेमो दिखाते हैं। तो यहाँ पर इज इक्वल टू सम, ठीक है, सम एक फंक्शन है जो जोड़ने का काम करता है। फिर यहाँ पर हमने ब्रैकेट ओपन किया और जितने नंबर को जोड़ना है सभी को सेलेक्ट कर लिया या उसका एड्रेस डाल दिया, सेल एड्रेस। अब सेल एड्रेस क्या होता है अभी हमने आपको बताया था थोड़ी देर पहले, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो सम है ये क्या है, एक फंक्शन है जो इसकी जोड़ने का काम करता है। तो हमने इक्वल टू का साइन लगाया, इक्वल टू का मतलब कि हमारा जो फार्मूला या फंक्शन है वो स्टार्ट हो चुका है। फिर सम, फिर ब्रैकेट ओपन, फिर कहाँ से जोड़ना शुरुआत करनी है हमें, तो हम बताएंगे कि हमें डी फोर से, यानी कि इस तरह से मैनुअली लिख भी सकते हैं। तो हमने लिखा डी फोर, यानी कि हमें डी फोर से स्टार्टिंग करनी है, जो फिफ्टी से स्टार्टिंग करनी है। फिर यहाँ पर हम लगाएंगे रेशियो का साइन, जो कि जो है वो multi cell address ready करता है। मल्टी सेल एड्रेस यानी कि एक से ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट वाला लास्ट वाला भी फिफ्टी तक ही रखना है, तो इसका लास्ट वाले का क्या है डी सेवन। तो यहाँ पर हमने डी सेवन डाल दिया और ब्रैकेट क्लोज और एंटर कर दिया, तो ये तुरंत जोड़ देगा इस तरह से। यहाँ पर आपके सामने कितने भी नंबर लिखे हों इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। यहाँ पर और देखिए नंबर हमने बढ़ा दिए, फिर यहाँ पर हमने लगाया equal to sum bracket open और यहाँ पर हमने जितना जोड़ना है उतना सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर हमने एंटर कर दिया और ये आपका यहाँ पर देखिए टोटल हो गया, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आपका ये जो सम था ये क्या था, एक फंक्शन था। और फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पर हमने लगाया इक्वल टू और हमें फिफ्टी जोड़ना है, फिर प्लस, फिर थर्टी, फिर प्लस, फिर फिफ्टी, बस तीन नंबर को जोड़ना है और एंटर कर दिया, तो ये तीन नंबर को इसने सिर्फ जोड़ दिया। तो ये आपका फार्मूला होता है। तो यहाँ पर हमें चाहे फार्मूला लगाना हो या फंक्शन लगाना हो, उसकी स्टार्टिंग हम इक्वल टू के साथ में करते हैं इस तरह से। अगर हम यहाँ पर इक्वल टू का साइन नहीं लगाते हैं और डायरेक्टली यहाँ पर हम लिखते हैं इस तरह से सम ब्रैकेट ओपन और फिर सेलेक्ट करते हैं, तो ये जो है फार्मूला नहीं माना जाएगा, ये as a text normal text माना जाएगा, ठीक है। जिस तरह से हम कुछ भी इस तरह से लिख सकते हैं वही माना जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि किसी भी फॉर्मूले या फंक्शन को स्टार्ट करने से पहले हमें इक्वल टू का साइन लगाना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर नोट्स में और कुछ नहीं बचा है, यहाँ पर जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी जो कि आपकी थ्योरेटिकल बेस थी वो हमने बता दी हैं। अब यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल। तो यहाँ पर थोड़ी बहुत चीज़ें तो आपको कैल्सी के बारे में पता चल गई होंगी। जैसे यहाँ पर हमें डेटा एंट्री का काम करना है तो यहाँ पर हमने फील्ड बना ली, नेम हो गया, या इसके पहले हमें सीरियल नंबर रखना है तो यहाँ पर हमने सीरियल नंबर रख लिया, नेम रख लिया, ठीक है, और फादर नेम रख लिया, और इस तरह से कॉन्टैक्ट नंबर, हमें जो भी डिटेल चाहिए वो यहाँ से हम आसानी से जो है पहले तो कॉलम बना लेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर हम वन, ठीक है, सीरियल नंबर, नेम में यहाँ पर नेम और टैब बटन से आगे बढ़ते हुए यहाँ पर सारी चीज़ें जो है हम आराम से फिल कर सकते हैं। हमें यहाँ पर जो टोटल रो मिलती हैं वो कितनी मिलती हैं, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, यानी कि हम लाखों की संख्या में यहाँ पर डेटा एंट्री, मतलब लाखों की संख्या में रिकॉर्ड को मेंटेन कर सकते हैं, डेटा एंट्री आराम से कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर जो है स्टूडेंट की फ़ीस भी सबमिट करवा रहे हैं, तो कितनी किस स्टूडेंट ने फ़ीस सबमिट की वो रिकॉर्ड भी यहाँ पर साथ में मेंटेन कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हमने कुछ रैंडमली नंबर ले लिए। अब यहाँ पर मान लेते हैं टोटल करना है कि कितनी फ़ीस हमारे पास सबमिट हो चुकी है, यहाँ पर ये सारा रिकॉर्ड है इस तरह से, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर हम सिंपली लगाएंगे, जहाँ भी हमें आंसर चाहिए वहाँ लगा देंगे equal to sum bracket open और फिर आपका डायरेक्टली यहाँ से यहाँ तक और एंटर कर दिया, बस आपका टोटल हो गया, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर हम आसानी से काम कर सकते हैं। इसमें एक छोटा सा प्रोजेक्ट देखते हैं, फिर उसके बाद इसमें हम धीरे धीरे जो ऑप्शंस हैं और फिर उसके बाद हम यहाँ पर सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना शुरुआत करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा यहाँ पर हम लेकिन यहाँ पर आपको एक छोटा सा प्रोजेक्ट हम आपको बना के दिखाते हैं, जिससे कि यहाँ पर आपके कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, फिर उसके बाद सारे ऑप्शन आपको समझ में आएंगे। जैसे मान लेते हैं आपको कैश मेमो बनाना है, कैश मेमो यानी कि आपको बिल काटना है Excel से, यानी कि कैलसी से, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर नेम ले लेना है जिसका भी बिल कट रहा है, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप कंपनी का नेम या जो भी रखना चाहते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आप ऊपर डाल देंगे। फिर उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने ले लिया सीरियल नंबर, फिर आइटम, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आइटम ले लिया, फिर क्वांटिटी, ठीक है, यानी कि बिल बना रहे हैं तो आइटम कौन सा खरीद रहे हैं, क्वांटिटी क्या है और उसका रेट क्या है। फिर उसके बाद टोटल, ठीक है, यहाँ पर हम पहले फील्ड बना लेंगे, टोटल मतलब कितना अमाउंट हो जाएगा। टोटल के बाद अगर कोई डिस्काउंट वगैरह दे रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पर आप कॉलम और ऐड कर सकते हैं। मान लेते हैं कि अभी के लिए डिस्काउंट नहीं दे रहे हैं तो फिलहाल इतना ही रखते हैं। सीरियल नंबर में यहाँ पर हमने वन रख दिया। अब इसमें एक खास बात ये की है कि Excel में अगर आपको सीरियल नंबर लिखने हैं तो कोई ज़रूरी नहीं कि मैनुअली आप वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से लिखें, आप सिर्फ वन को लिखें और उसको यहाँ से पकड़ के ड्रैग करके नीचे खींच दें तो वन टू थ्री अपने आप लिख जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर हमने लिखा वन, ठीक है, और वन को जब हम ड्रैग करते हैं तो ड्रैग करने का मतलब होता है, आप देख पा रहे होंगे एक छोटा सा यहाँ पर पॉइंट कटा हुआ दिख रहा है, यहाँ पर एक डॉट है, ठीक है। तो जब आपका माउस इस डॉट के ऊपर पहुंचता है तो ये प्लस का साइन हो जाता है। अभी देखिए एरो है, लेकिन जैसे यहाँ पहुंचता है ये प्लस का साइन हो जाता है। फिर जब आप इसको यहाँ पर इस तरह से ड्रैग करते हैं तो ये आपका वन टू थ्री इस तरह से कॉपी हो जाता है एक एक सीरीज में, ठीक है। तो इसको बोलते हैं ऑटो फिल। ऑटो फिल यानी अपने आप ये फिल हो जाता है। मान लेते हैं इसी तरह से आपको कुछ और फिल करना है, जैसे हमें टू की टेबल लिखनी है तो यहाँ पर हमने लिखा टू और फिर उसके बाद लिख दिया फोर, ठीक है। टू और फोर लिखा, टू और फोर जब हम दोनों को इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और फिर ड्रैग करेंगे तो ये टू की टेबल लिख देगा। क्यों लिख देगा? क्योंकि ये सीरीज में काम करता है। जब यहाँ पर हमने टू और फोर दोनों चीज़ें लिखी तो जब हमने सेलेक्ट करके ड्रैग किया तो क्या हुआ कि इसने समझ लिया कि टू के बाद फोर है तो यानी कि दो का अंतर है, तो ये आगे जो है वो टेबल रेडी कर देगा, सभी में दो दो का अंतर रखेगा, यानी टू के बाद फोर, फोर के बाद सिक्स, सिक्स के बाद एट, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना, जैसे हमने लिखा टू और फोर, लेकिन हमने दोनों को सेलेक्ट नहीं किया, सिर्फ हमने टू को ही ड्रैग कर दिया तो ये गलत हो जाएगा, फिर वो थ्री फोर फाइव इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, अगर सीरीज में कुछ इस तरह से काम करना है तो उसके लिए दोनों को सेलेक्ट करना होगा, फिर उसके बाद में हम इस तरह से काम करेंगे, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। और अगर यहाँ पर हम कर देते हैं सिर्फ टू और टू, दोनों को टू ही रखा, फिर अगर हम ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ टू टू ही फिल होगा, क्योंकि दोनों में कोई भी अंतर नहीं था। तो वो एक सीरीज में काम करता है। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो है ऑटोफिल कैसे काम करता है, इस तरह से हम ड्रैग कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम कुछ अल्फ़ाबेट लिखते हैं, जैसे यहाँ पर हमने लिख दिया जे के, इसका जो अलाइनमेंट है वो हम चेंज कर सकते हैं, इसको राइट कर सकते हैं, सेंटर कर सकते हैं, जैसा भी करना हो, ठीक है। तो आप, ये तो आपको पता ही है। तो यहाँ पर हमने इसको राइट किया अलाइनमेंट, और इसको अगर हम जे के को ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर ये जे के जे के ही लिखेगा। अगर यहाँ पर हम ए लिखते हैं और आप सोचें कि यहाँ पर हम ए को ड्रैग करेंगे तो ए के बाद बी सी आएगा, तो ऐसा नहीं है, ए के बाद ए ही आएगा, क्योंकि ये नंबर को समझता है। अगर आप यहाँ पर वन लिख करके ड्रैग करेंगे तो ये वन टू थ्री लिखेगा, लेकिन जो है आपका अल्फ़ाबेट को ये नहीं समझता। लेकिन कुछ चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पर हमने लिखा संडे, यहाँ पर हमने लिख दिया संडे। संडे को जब हम ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है संडे मंडे ट्यूसडे ये इस तरह से आपका लिख करके आएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर संडे मंडे ट्यूसडे, और जितना आगे खींचेंगे फिर से वापस से ये संडे से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर इस तरह से जो है आप लिख सकते हैं। ये कुछ चीज़ों को समझता है, यानी कुछ अल्फ़ाबेट को समझता है जो कि ये प्री डिफाइन है। यहाँ पर अगर हम लिखते हैं जनवरी, ठीक है, तो यहाँ पर हमने लिखा जनवरी, और फिर इसको यहाँ पर अगर हम ड्रैग करेंगे तो ये जनवरी, फरवरी और मार्च लिखेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जनवरी हमने लिखा तो यहाँ पर जनवरी फरवरी लिख गया। इसी तरह से यहाँ पर अगर हम शॉर्ट में लिखते हैं, जैसे हमने लिख दिया जैन, और अब जैन को अगर हम ड्रैग करेंगे तो जैन और मतलब शॉर्ट में आपका जो है जनवरी फरवरी आ जाएगा। संडे मंडे भी, भी शॉर्ट में भी आ जाएगा, एस यू एन लिखेंगे तो संडे मंडे भी शॉर्ट में आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पर हम बात कर रहे थे यहाँ पर कैश मेमो की, ठीक है। कैश मेमो यानी कि बिल बनाना, तो उसके लिए यहाँ पर हमने एक फॉर्मेट रेडी कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पर आइटम कौन सा खरीदा, मान लेते हैं स्टेशनरी का सामान है तो बुक खरीदी, कितनी बुक खरीदी, 45 खरीदी। एक बुक का रेट क्या है, तो एक बुक का रेट मान लेते हैं पैंतीस रुपये है। इसी तरह से दूसरा आइटम, दूसरा आइटम हमने खरीदे पेन, और पेन जो है वो कितने पैकेट खरीदे, पेन हमने खरीदे मान लेते हैं पचास पैकेट। एक पैकेट कितने का है, एक पैकेट मान लेते हैं नौ रुपये का है, तो वो चीज़ हो गई। इसी तरह से यहाँ पर आपके पास जितने भी आइटम हैं, जैसे यहाँ पर कॉपी खरीदी हमने, ठीक है, यहाँ पर हमने क्या खरीदा, कॉपी, कितनी कॉपी खरीदी, यहाँ पर हमने कॉपी खरीदी डेढ़ सौ, और एक कॉपी का रेट क्या है, एक कॉपी का रेट है चार रुपये, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर जितने भी आइटम क्वांटिटी रेट है डालते चले जाएँ। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि टोटल कैसे निकलेगा। तो वैसे तो क्वांटिटी रेट को मल्टीप्लाई कर देंगे टोटल आ जाएगा, लेकिन कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आपको लगाना है फार्मूला, ठीक है। यहाँ पर आपको फार्मूला यूज करना है, तो इक्वल टू, ठीक है, और इक्वल टू लगाने के बाद में यहाँ पर 45 यानी क्वांटिटी को और रेट को मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पर ये जो 45 लिखा है ये किस में लिखा है, सी सिक्स में। कहाँ लिखा है, सी सिक्स में लिखा है, तो हमने लिखा है यहाँ पर सी सिक्स, और फिर उसके बाद यहाँ पर मल्टीपल का साइन, ठीक है, और फिर उसके बाद यहाँ पर डी सिक्स, यानी 35 किस में लिखा है, डी सिक्स में। तो समझ गए होंगे, यहाँ पर हमने लिखा is equal to C six plus D six और एंटर किया तो यहाँ पर आप देखेंगे ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे जो कि हो चुके हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर equal to C six into D six, ठीक है, दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो गए और आपके सामने टोटल इस तरह से आ जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसी तरह से यहाँ पर भी हम कर लें इक्वल टू और C seven into D seven, ठीक है। इस तरह से तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पर एक फ़ायदा यहाँ पर है Excel में, वो क्या है कि अगर आपने यहाँ पर एक बार फार्मूला लगा दिया है और आपको यही सेम फार्मूला नीचे भी लगाना है तो उसके लिए यहाँ पर आप इसी को ड्रैग कर सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि अगर हम इसको ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर तो लिखा हुआ है 1575, तो ये 1575 के बाद में 1576, जैसे यहाँ पर हम लिखते हैं 1575 और इसको हम यहाँ पर ड्रैग कर देते हैं तो ये 1576 77 इस तरह से लिख जाता है। तो ऐसा नहीं होगा यहाँ पर, क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर जो है हमने फार्मूला लगा रखा है। ध्यान देना, हमने यहाँ पर क्या लगा रखा है, फार्मूला। कैसे पता चला, देखिए कंट्रोल जेड करते हैं तो यहाँ पर आप जब क्लिक करते हैं तो ये 1575 जो लिखा है ये इसकी वैल्यू है, लेकिन इसमें एक्चुअली में फार्मूला लगा है। वो आपको यहाँ पर फार्मूला बार में ऊपर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर इनपुट लाइन में यहाँ पर C six into D six यहाँ पर फार्मूला लगा हुआ है, जबकि यहाँ पर जो है ये डायरेक्टली वैल्यू लिखी गई, इसमें कोई भी फार्मूला नहीं है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। तो जब भी हम किसी चीज़ को ड्रैग करते हैं यानी ऑटोफिल करते हैं तो उसमें जो भी जो आपकी एक्चुअल वैल्यू होती है, एक्चुअल वैल्यू यानी कि जो आपका फार्मूला हो गया या कुछ भी एक्चुअल, ठीक है, वो आपका कॉपी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब इसको हम ड्रैग करते हैं तो ये क्या होता है कि फार्मूला आपका कॉपी हो जाता है, जिससे हमें सिर्फ एक बार फार्मूला लगाना है और उसके बाद में आपका जो है वो जितने भी आपके रो होंगे, कितने भी आइटम हो, एक ही बार में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अब अगर हम इसको एडिट करें, ठीक है, तो यहाँ पर हम डबल क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। डबल क्लिक किया तो आप देखेंगे कि इसमें C seven into D seven है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और है कि जब यहाँ पर हमने C six into D six लगाया था तो यहाँ पर ये C seven into D seven कैसे हो गया कॉपी करने पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेल एड्रेस होते हैं, ठीक है, तो सेल एड्रेस जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं। एक होता है एब्सोल्यूट सेल एड्रेस और दूसरा होता है रिलेटिव सेल एड्रेस, ठीक है। तो ये अभी करंट टाइम में जो है ये आपका रिलेटिव सेल एड्रेस है। कौन सा सेल एड्रेस है? रिलेटिव सेल एड्रेस है। तो जो हम रिलेटिव सेल एड्रेस को ड्रैग करते हैं तो वो क्या होता है, रिलेट करता है और जितने स्टेप वो आगे की तरफ ड्रैग होता है उतने स्टेप वो अपने आप को इंक्रीज कर लेता है। जैसे कि यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे बढ़ के इसका बेस्ट एग्जाम्पल दिखाते हैं। जैसे यहाँ पर हमने लिखा 50, यहाँ पर हमने लिखा 20, यहाँ पर लिखा 10, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर हमने लिख दिया मान लेते हैं 41, यहाँ पर 25 और यहाँ पर 36, इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर जो है हमने लिखा यहाँ पर यहाँ पर भी कुछ नंबर टाइप कर दिया हमने और इसको जो है हमें मल्टीप्लाई कर देना है, मतलब कुछ नंबर लिख दिया यहाँ पर हमने, ठीक है। अब अगर यहाँ पर हम मान लेते हैं कि सामने यानी 25 को 2 से और 32 को 3 से और 32 को 4 से इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करवानी है, तो हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे और N2 इसको सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। हम इस तरह से कोई ज़रूरी नहीं कि हम सेल एड्रेस लिखें। अगर मान लेते हैं कि हमें 25 का एड्रेस यहाँ पर लिखना है तो एक तो तरीका ये है कि हम यहाँ पर B19 लिख दें, दूसरा तरीका है कि हम डायरेक्टली उसके ऊपर क्लिक कर दें, लेकिन कब, जब यहाँ पर इक्वल टू का साइन लगा हो तब, ठीक है, ध्यान रखना इक्वल टू का साइन और फिर क्लिक कर दिया, उसका एड्रेस आ गया, फिर मल्टीप्लिकेशन का साइन और यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर दिया, उसका भी एड्रेस आ जाएगा ऑटोमेटिक। फिर एंटर करेंगे तो ये 50 हो गया। अब जब इसको हम ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये सामने सामने आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, क्योंकि ये रिलेटिव सेल एड्रेस है और रिलेटिव सेल एड्रेस का मतलब कि वो जितने स्टेप नीचे बढ़ता है वो अपने आप को इंक्रीज कर लेता है सेल एड्रेस बढ़ जाता है। अगर इसको हम ऊपर की तरफ खींचे तो ये ऊपर को भी मूव होता है, आप देखेंगे, लेकिन अभी यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है तो ये जीरो जीरो अभी जोड़ रहा है, ठीक है, लेकिन ये काम कर रहा है। अगर यहाँ पर हम बाद में भी कुछ लिख देते हैं, जैसे यहाँ पर हमने फोर्टी और फाइव लिख दिया तो ये टू हंड्रेड हो गया, ठीक है। और इसमें ख़ास बात है कि जैसे यहाँ पर अगर मान लेते हैं उसने कहा कि हमें पेन जो है वो फिफ्टी नहीं चाहिए, अमाउंट ज़्यादा ऊपर जा रहा है, तो उसके लिए यहाँ पर पेन अगर वो कहता है कि थर्टी कर दो, तो यहाँ पर आप जब थर्टी करेंगे और एंटर करेंगे तो ये फिर से जो है आपका आंसर सही हो जाएगा, ये फिर से मल्टीप्लाई कर देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एड्रेस पर काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये जो सी सेवन है तो ये एड्रेस यहाँ पर लगा हुआ है, तो सी सेवन में जो भी वैल्यू होगी या डी सेवन में जो भी वैल्यू होगी वही आपस में मल्टीप्लाई होगी, ठीक है। तो ये इसमें बेनिफिट होता है, और भी कई बेनिफिट हैं जो आगे हम देखेंगे। फिलहाल तो यहाँ पर आपको ये रिलेटिव सेल एड्रेस क्या करता है, कैसे काम करता है पता चल गया होगा। रिलेटिव सेल एड्रेस जितने स्टेप वो नीचे या ऊपर की तरफ बढ़ता है वो अपने हिसाब से जो है वो एड्रेस इंक्रीज या डिक्रीज होता रहता है, ठीक है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये सिर्फ रो में होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, कॉलम में भी होता है, ठीक है। पहले तो इसको हम थोड़ा सा इधर मूव कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर मान लेते हैं कि इसे हमें जोड़ना है, ठीक है। यहाँ पर इन दोनों वैल्यू को प्लस और इसको, ठीक है, तो यहाँ पर हमने दोनों को जोड़ लिया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये दोनों नंबर यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। इसी तरह से इन दोनों को यहाँ पर और इन दोनों को यहाँ पर जोड़ना है, तो हम इसको आगे की तरफ खींचेंगे तो यहाँ पर भी ये काम करेगा। देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर भी आपका ये रिलेटिव सेल एड्रेस ही है जो कि कॉलम को चेंज कर रहा है। कॉलम क्यों? क्योंकि ये जो हम फॉर्मूला ड्रैग कर रहे हैं वो कॉलम में ड्रैग कर रहे हैं, इसलिए कॉलम चेंज हो रहे हैं। अगर रो में ड्रैग करेंगे तो रो आपके जो है वो चेंज होंगे, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे रिलेटिव सेल एड्रेस। अब बात कर लेते हैं एब्सोल्यूट सेल एड्रेस की। तो एब्सोल्यूट सेल एड्रेस क्या होता है? तो यहाँ पर हमें जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो आपका होता है वो तो आपका होता है रिलेटिव सेल एड्रेस, लेकिन यहाँ पर अगर हमें इसे एब्सोल्यूट बनाना है तो उसके लिए हमें इसमें डॉलर का साइन यूज करना होगा, ठीक है। तो डॉलर का साइन कैसे यूज करते हैं, देखिए मान लेते हैं इसमें दो चीज़ें हैं। देखिए एक तो ई ये आपका क्या है कॉलम, और 17 ये आपकी क्या है रो, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं। तो यहाँ पर अगर आप इसे एब्सोल्यूट करना चाहते हैं, तो अगर आप इसको फुल एब्सोल्यूट करना चाहते हैं, फुल एब्सोल्यूट का मतलब कि आप चाहते हैं कि कॉलम भी ना चेंज हो और रो भी ना चेंज हो, तो उसके लिए आपको ई से पहले भी डॉलर लगाना होगा और यहाँ पर 17 से पहले भी डॉलर लगाना होगा, इस तरह से, ठीक है। ई से पहले डॉलर यानी ई आपका जो है वो एब्सोल्यूट हो गया, फिक्स हो गया, और 17 से पहले लगाया यानी कि 17 जो है ये आपका फिक्स हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको एंटर करते हैं और अब इसको जो है हम आगे की तरफ ड्रैग करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक तो चेंज हो रहा है इसमें, यहाँ पर जो ई एटीन था आपका ये चेंज हो रहा है। देखिए यहाँ पर जो है एफ एटीन हो गया और यहाँ पर जो है वो जी एटीन हो गया, लेकिन जो हमने एब्सोल्यूट किया था वो नहीं चेंज हो रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे तब भी ई सेवनटीन ही है और यहाँ पर भी ई सेवनटीन यानी फोर्टी वन के साथ में उसको जोड़ रहा है। तो आप समझ गए होंगे कि ये होता है एब्सोल्यूट सेल एड्रेस। आप इसको अगर नीचे की तरफ खींचते हैं, जैसे यहाँ पर मान लेते हैं हमने इसको भी एब्सोल्यूट कर दिया, तो यहाँ पर 18 से पहले भी डॉलर लगा दिया और ई से पहले भी डॉलर लगा दिया, तो अब ये जो है 91 ये फुल एब्सोल्यूट हो गया। अब इसको आप कहीं भी खींचे, रो में खींचे या कॉलम में खींचे, ये आपका 91 ही रहने वाला है, क्योंकि सेल एड्रेस जो है वो फिक्स हो चुके हैं, एब्सोल्यूट हो चुके हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे।
और अगर यहाँ पर आप सिर्फ कॉलम या रो को एब्सोल्यूट करना चाहते हैं तो वो काम भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने जो है 18 से पहले और 17 से पहले यहाँ पर हमने डॉलर का साइन हटा दिया। अभी करंट टाइम में आपका क्या है, यहाँ पर सिर्फ कॉलम एब्सोल्यूट है। यहाँ पर क्या एब्सोल्यूट है, सिर्फ आपका कॉलम एब्सोल्यूट है। तो कॉलम अगर एब्सोल्यूट है तो उससे क्या होगा कि जब आप कॉलम चेंज करेंगे, ठीक है, जैसे यहाँ पर हमने इसको आगे की तरफ ड्रैग किया तो देखेंगे कि ये फार्मूला अभी भी नहीं चेंज हो रहा, सब में वही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने कॉलम को एब्सोल्यूट कर रखा है। तो जब ये कॉलम बदलेगा तो ये बदलने नहीं देगा, ठीक है। अगर आप इसको यहाँ पर नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो ये बदल रहा है। देखिए कैसे, क्योंकि हमने यहाँ पर रो को एब्सोल्यूट नहीं किया, रो फ्री है। रो यहाँ पर देखिए 21 हो गई, यहाँ पर ये 22 हो गई, ठीक है, और ये 21 हो गई। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर एब्सोल्यूट सेल एड्रेस क्या होता है। बाकी हमने 2007 वाली जो सीरीज है उसमें इसको डिटेल में और भी अच्छे से पढ़ाया है, ठीक है, तो आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। फिलहाल इसको यहाँ पर हम डिलीट करते हैं और ऊपर बढ़ते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर ये जो कैलकुलेशन हो रही है वो कैसे हो रही है। तो इसी तरह से आपके पास जितने भी आइटम हैं आप यहाँ पर क्वांटिटी रेट डालें और इस फार्मूले को ड्रैग कर दें। पहले से भी ड्रैग करके यहाँ पर रख सकते हैं, तो जब आप यहाँ पर डालेंगे क्वांटिटी रेट तो वो ऑटोमेटिक उधर कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर मान लेते हैं आपको डिस्काउंट भी देना है तो यहाँ पर हम एक कॉलम बढ़ा लेंगे डिस्काउंट का। जैसे 5% का डिस्काउंट देना है तो यहाँ पर हमने लिख दिया 5%, ठीक है। तो ये 5% डिस्काउंट या फिर हाँ डिस्काउंट ही लिख दिया, कोई ज़रूरी नहीं कि वहाँ पर आप 5% लिखें। तो यहाँ पर हमने शॉर्ट में डिस्काउंट लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर डिस्काउंट कितना दिया जा रहा है, 5%। तो 5% डिस्काउंट निकालने के लिए क्या करेंगे, जैसे कि हम नॉर्मली कॉपी पे निकालते हैं वैसे ही यहाँ पर हमें क्या करना होगा, ई सिक्स यानी कि ई सिक्स को मल्टीप्लाई कर देना होगा कितने से, 5 से, क्योंकि 5% निकालना है, और डिवाइड कर देना होगा 100 से, सिंपल, ठीक है। यानी कि जिसके ऊपर जिस अमाउंट पे आपको निकालना है डिस्काउंट, उस अमाउंट को जितने परसेंट से आप डिस्काउंट निकालना चाहते हैं उतने परसेंट से मल्टीप्लाई करके 100 से डिवाइड कर देना है और एंटर करेंगे तो ये आपका निकल गया कि 5% के हिसाब से अठहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे आपका जो है डिस्काउंट बनता है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपका फाइनल अमाउंट निकलेगा, टोटल अमाउंट, ठीक है, जो कि आपका टोटल अमाउंट होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर इससे माइनस कर देना है इसको, बस इतना ही करना है और ये आपका आ जाएगा टोटल अमाउंट, ठीक है। तो टोटल कितना हुआ 1575, जिसमें से अठहत्तर रुपये आपका डिस्काउंट हो गया और चौदह सौ छियानवे रुपये आपको पे करना है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब इन दोनों को इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। दोनों को कोई ज़रूरी नहीं कि पहले हम इसको अलग खींचें फिर इसको बाद में इसके बाद इसको अलग खींचें यानी ड्रैग करें, कोई ज़रूरी नहीं। हम दोनों को एक साथ इस तरह से सेलेक्ट करके फिर उसके बाद यहाँ पर इसको हम ड्रैग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका ये फटाफट कैलकुलेशन कर देगा। तो यहाँ पर ये टोटल निकल गया और ये उसने उसी अमाउंट पर डिस्काउंट निकाल दिया और उसी अमाउंट पर इसने माइनस कर दिया। तो यहाँ पर ये जितने भी सेल एड्रेस यूज किए गए हैं वो सब आपके रिलेटिव सेल एड्रेस हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि इसमें देखिए सिर्फ सेल एड्रेस ही यूज किए गए हैं और डिस्काउंट की बात करें तो यहाँ पर हमने जो है वैल्यू भी यूज कर ली है, डायरेक्ट फिक्स वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो 5 और 100 लिखा है ये फिक्स हो गया, मतलब सभी में आपका जो है ये 500 ही रहेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी 500 है, यहाँ पर भी 5 है, यहाँ पर भी 5 और 100 है, तो आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये काम होता है, ठीक है। अगर यहाँ पर यहाँ पर आप अलग अलग आइटम पे अलग अलग डिस्काउंट देना चाहते हैं तो वो काम भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर एक जो है बीच में कॉलम बढ़ाना होगा। तो कॉलम बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है, उसके लिए यहाँ पर आपको जाना है सीट में, और सीट में जाने के बाद यहाँ से आप इंसर्ट कॉलम कर सकते हैं। तो ये कॉलम आपका देखिए यहाँ पर इंसर्ट कॉलम बिफोर या आफ्टर, तो जो हमने क्लिक कर रखा है इसके पहले बढ़ाना तो बिफोर कर लेंगे, तो ये कॉलम बढ़ गया। अब यहाँ पर डिस्काउंट कितने परसेंट देना है, डिस्काउंट, ठीक है, तो वो यहाँ पर आप रेट डाल सकते हैं। जैसे डिस्काउंट कितने परसेंट देना है, तो मान लेते हैं कि बुक्स पर हमें जो है वो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देना है तो ट्वेंटी लिख दिया। पेन पर हमें पाँच परसेंट का देना है, कॉपी पर हमें जो है वो देना है आपको मान लेते हैं सिक्स परसेंट देना है। इसी तरह से यहाँ पर जो भी है फाइव परसेंट देना मान लेते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पर अब डिस्काउंट आपको जो है वो इसके हिसाब से निकालना है, मतलब वैल्यू फिक्स नहीं है, किसी में ट्वेंटी परसेंट है, किसी में फाइव परसेंट है। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आपको ये ई सिक्स की जगह ई सिक्स ही रहने देना, बस फाइव की जगह पर यहाँ पर आप फाइव को हटा दें और उसकी जगह पर इसका एड्रेस दे दें, सिंपल हो गया। बस एंटर करो और यहाँ पर आपका ये ट्वेंटी परसेंट निकल गया। जब इसको आप ड्रैग करेंगे तो सामने जो भी वैल्यू होगी उस हिसाब से डिस्काउंट निकलेगा। देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर ई सेवन जो है वो एफ सेवन से मल्टीप्लाई होकर हंड्रेड से डिवाइड हो रहा है, समझ गए होंगे। तो इस तरह से हम अलग अलग मतलब आइटम पर अलग अलग तरह का डिस्काउंट निकाल सकते हैं, अलग अलग डिस्काउंट रेट से, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से आप आसानी से बिल बना सकते हैं। अब मान लेते हैं ये जिसका भी बिल है, जैसे ए नाम का व्यक्ति का बिल है तो ये हो गया। अब आप इसको जो है प्रिंट आउट कर दें। प्रिंट आउट करने के लिए आपको इतना सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको जो है प्रिंट डिफाइन प्रिंट एरिया कर देना। तो जैसे ही आप इसको डिफाइन कर देते हैं तो ये प्रिंट एरिया डिफाइन हो जाता है कि आपका ये इतना प्रिंट हो जाएगा। अब इसमें एक चीज़ और है कि यहाँ पर ये जो कॉलम है बहुत बड़े बड़े हैं, तो कोई ज़रूरी तो है नहीं कि एक पेज में पूरा प्रिंट हो जाए। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक एक कॉलम को इस तरह से छोटा कर दें, ठीक है। अब एक एक कॉलम को छोटा करेंगे तो टाइम लगेगा, तो उसका शॉर्टकट है आप कंट्रोल ए के साथ में पूरा सेलेक्ट कर लें, पूरी सीट को कंट्रोल ए के साथ में, और किसी भी कॉलम के बीच में, चाहे आप यहाँ पर जाएँ या फिर आप यहाँ पर जाएँ, सिर्फ आपको इस तरह का जब एरो हो तो आपको डबल क्लिक कर देना है, सारे कॉलम अपने आप एडजस्ट हो जाएंगे, मतलब अपने आप छोटे बड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका देखिए यहाँ पर एक एरिया बन चुका है, इतना आपका ये प्रिंट आउट हो जाएगा क्योंकि हमने यहाँ पर डिफाइन कर दिया है इस वाले ऑप्शन से, डिफाइन प्रिंट एरिया से। जितना आपको प्रिंट करना होता है उतना आप सेलेक्ट कर लें और डिफाइन कर दें तो आपका सिर्फ उतना ही प्रिंट होगा। ये आप देख सकते हैं। फिलहाल तो हमको इतना प्रिंट आउट करना है तो हमने इतना सेलेक्ट कर लिया और फिर उसके बाद यहाँ पर डिफाइन प्रिंट एरिया में क्लिक कर दिया तो आपका ये डिफाइन हो गया और इतना आपका एक पेज पर प्रिंट आउट हो जाएगा। तो बस फाइल में गए और प्रिंट करना तो आपका आता ही है, या फिर आप प्रिंट प्रीव्यू में देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखें प्रिंट प्रीव्यू में कुछ इस तरह से आपका प्रिंट आउट बिल निकल जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए लाइनिंग जो है वो प्रिंट नहीं हो रही, तो आपको बता दें कि यहाँ पर ये जो लाइनें आपको दिख रही हैं ये सिर्फ ग्रिड लाइन है, प्रिंट आउट नहीं होती हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से आपको बॉर्डर दे देना है। तो यहाँ पर हम दे देते हैं ऑल बॉर्डर। तो ये आपकी जो लाइनिंग है अब ये ऑल बॉर्डर हो चुकी है। अब आप अगर इसको अगर प्रिंट आउट करेंगे तो आपकी यहाँ पर जो लाइनें हैं वो भी प्रिंट होंगी, ठीक है। तो आप यहाँ पर समझ गए होंगे इस तरह से, ठीक है। और अगर आप इस तरह से प्रिंट आउट मतलब पूरी टेबल इस तरह से नहीं बनाना चाहते तो यहाँ पर इसको हम कर देते हैं नन। और इसमें आप क्या करें कि यहाँ पर मान लेते हैं इतना हमको जो है इस तरह से कवर करना है ऑल बॉर्डर में, तो ऑल बॉर्डर लगा दें, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर हमको जो है सीरियल नंबर, या फिर यहाँ पर अभी एक चीज़ इसमें और बाकी रहेगी, देखिए वो क्या है, टोटल अमाउंट तो आपका निकल गया कि बुक का रेट इतना हुआ, पेन इतने के हुए, कॉपी इतने की हुई, लेकिन जब वो पेमेंट करेगा तो वो एक साथ करेगा, अलग अलग थोड़ी करेगा कि बुक का बारह सौ साठ रुपये अलग देगा, पेन का अलग नहीं। टोटल निकालना है जिसको बोलते हैं ग्रांड टोटल, ठीक है। तो ग्रांड टोटल कैसे निकालेंगे, तो ग्रांड टोटल के लिए यहाँ पर हम लिखेंगे इसमें ग्रांड टोटल, ठीक है। तो यहाँ पर हमने शॉर्ट में लिख दिया जी टोटल, ठीक है। तो ये ग्रांड टोटल हो गया, लेकिन यहाँ पर ये कॉलम छोटा पड़ रहा है तो आपको पता होगा दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे और मर्ज कर देंगे। ये हमने जो है एम एस वर्ड में भी देखा था, यानी राइटर में। तो हमने दोनों को सेलेक्ट किया और यहाँ से आपको मर्ज कर देना है, मर्ज एंड सेंटर। तो ये मर्ज हो गया। यहाँ पर आपको फार्मूला लगाना है, तो यहाँ पर देखिए फार्मूला नहीं बल्कि हमें फंक्शन लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हमें कई सारी वैल्यू को जोड़ना है। तो लगाएंगे इक्वल टू सम और ब्रैकेट ओपन करेंगे, ये फंक्शन होता है। तो यहाँ पर हम लगाएंगे इक्वल टू सम। किसी भी फंक्शन को इक्वल टू से स्टार्ट करते हैं, चाहे फार्मूला हो चाहे फंक्शन हो। और फिर उसके बाद फंक्शन का नेम, और जो भी फंक्शन होता है, बहुत सारे फंक्शन होते हैं जिनको हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर जब हम फंक्शन स्टार्ट करते हैं तो हमेशा ब्रैकेट ओपन करते हैं, जो भी फंक्शन का नाम है वो, और फिर उसके बाद ब्रैकेट ओपन, और फिर उसके बाद में उसकी हम वैल्यू डालते हैं जो भी है, जो भी फंक्शन का सिंटैक्स होता है उस हिसाब से काम करते हैं। तो सम में हम क्या करते हैं कि वैल्यू देते हैं कि किसको जोड़ना है। तो हमें स्टार्टिंग करनी है यहाँ से और एंड करना है यहाँ पर, बस इतना सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर हम ब्रैकेट को लास्ट में बंद करके एंटर कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। आप यहाँ पर अगर ब्रैकेट नहीं भी बंद करते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपका आंसर सही आएगा, वो ब्रैकेट ऑटोमेटिक एक ले लेता है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना अगर आप ब्रैकेट ओपन नहीं करेंगे तो गलत हो जाएगा। लास्ट में अगर आप ब्रैकेट बंद नहीं करते तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको बंद करना चाहिए अच्छी प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एंटर किया तो ये आपका टोटल अमाउंट है कि पच्चीस सौ तिरानवे रुपये आपको देने हैं। अगर यहाँ पर हम कुछ और बढ़ा देते हैं, जैसे यहाँ पर हमने फोर और उसके बाद यहाँ पर हमने फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और फिर उसके बाद यहाँ पर हमने इसका जो है रेट भी दे दिया कि आपको जो है चार परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो यहाँ पर ये सारी वैल्यू जो है ऑटोमेटिक चेंज होती रहती हैं, सब डायनेमिक है क्योंकि यहाँ पर हमने फॉर्मूले लगा रखे हैं, ठीक है। अब इसको आप आराम से प्रिंट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर अभी एक चीज़ और बढ़ा दें, इसमें इसको भी जो है हम ऑल बॉर्डर यहाँ पर लगा देते हैं, ये हो गया ऑल बॉर्डर, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप बीच में भी इस तरह से लाइनिंग देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है इतना, और सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर जाना है और इसमें से यूज कर लेना है ये वाला, ठीक है। इसमें क्या होगा कि जो है आपकी वर्टिकल लाइन डाल देगा इस पर इस तरह से, ठीक है। अब यह बन गया आपका परफेक्ट बिल। अब आप इसको प्रिंट प्रीव्यू करें या फिर प्रिंट आउट करें इस तरह से, ठीक है। तो समझ गए होंगे, इस तरह से हम आसानी से बिल निकाल सकते हैं। और जब एक कस्टमर का बिल प्रिंट हो जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, उस कस्टमर का नेम हटा देना है और उसके आइटम क्वांटिटी रेट, ये तीन चीज़ें आपको केवल हटा देनी है बस। बाकी फार्मूले और यहाँ पर आपको डिस्काउंट रेट भी चाहें तो हटा सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। जब नया कस्टमर आया तो वो उसने क्या खरीदा, मान लेते हैं उसने पेन खरीदा, कितने पेन खरीदे उसने जो है पैंतालीस पेन खरीदे, एक पेन का रेट क्या है पंद्रह रुपये है, डिस्काउंट कितना देना है तो डिस्काउंट मान लेते हैं आपको पच्चीस परसेंट देना है, तो यहाँ पर हो गया बस पच्चीस परसेंट डिस्काउंट हो गया। और डिस्काउंट नहीं देना है तो आप यहाँ पर जीरो कर सकते हैं या फिर यहाँ पर कुछ ना करें, ठीक है। तो अगर आप कुछ भी नहीं रखेंगे तब भी यहाँ डिस्काउंट जीरो और टोटल अमाउंट वही सेम होगा, और डिस्काउंट अगर आप दे देते हैं तो यहाँ पर ये डिस्काउंट रेट आपका दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप बिल बनाना जो है कैश मेमो इसको हम बोलते हैं, या आप समझ गए होंगे कि Excel से यानी कि कैल्सी से हम बिल कैसे रेडी करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, इसमें हमने जितनी भी चीज़ें आपको बताई हैं, जो आपके सेल एड्रेस होते हैं, absolute cell address, relative cell address, उसको बोलते हैं सेल रेफरेंसिंग यानी सेल एड्रेस, ठीक है, जिसको सेल रेफरेंसिंग भी बोलते हैं। और इसमें बॉर्डर लगाना हो गया, बाकी अलाइनमेंट हो गया, कलर करना, ये सब चीज़ें तो आप खुद से कर सकते हैं क्योंकि ये सब हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। और नीचे ड्राइंग टूल बार में आप कोई भी लोगो या सर्कल कुछ बनाना चाहते हैं इस तरह का, तो यहाँ पर ये भी काम आप कर सकते हैं और इसको जब आप प्रिंट प्रीव्यू करेंगे तो आपका वो भी प्रिंट आउट हो जाएगा, ठीक है। इसमें अगर कोई इमेज या फोटो लोगो रखना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर आपको यहाँ से देखिए इमेज इंसर्ट कर लेनी है, इंसर्ट इमेज, और अपना जो है लोगो वगैरह छोटा बड़ा करके कहीं भी रख करके उसको प्रिंट आउट कर पाएंगे आप आसानी से, ठीक है। तो ये हमने सेट किया और इसका प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं यहाँ से, या इसको डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है कैश मेमो रेडी कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पर सिलेबस एक बार देख लेते हैं। तो सिलेबस में यहाँ पर हमने element of spreadsheet, creating spreadsheet यानी कि उसके क्या-क्या पार्ट होते हैं स्प्रेडशीट के, जिसमें workbook, column, row, cell, worksheet हमने बताया। क्रिएटिंग अ स्प्रेडशीट यानी कि एक नई स्प्रेडशीट बनाना, ठीक है। और कॉन्सेप्ट ऑफ सेल एड्रेस यानी कि सेल एड्रेस क्या होते हैं, रो एंड कॉलम क्या होते हैं, सेलेक्टिंग सेल, ठीक है, यानी सेल को सेलेक्ट करना, एंटरिंग डेटा जिसमें हम टेक्स्ट, नंबर या डेट एंड टाइम लिखेंगे, ठीक है, यानी जो है आपकी हाँ, सेल है उसमें कोई भी डेटा हम डाल सकते हैं, जैसे यहाँ पर टेक्स्ट हो गया या आप यहाँ पर नंबर भी डाल सकते हैं, और यहाँ पर आपको जो है डेट एंड टाइम भी इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। डेट एंड टाइम सिंपली लिख देंगे जैसे लिखा जाता है। बाकी डेट एंड टाइम के बारे में थोड़ी और भी चीज़ें हैं जो हम आगे देखेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पर और क्या-क्या चीज़ें हमारी बची हैं, अभी तो काफ़ी चीज़ें बची हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इस वीडियो में स्प्रेडशीट का इंट्रोडक्शन देखा कि स्प्रेडशीट क्या है, Libre Office में कैल्सी क्या है, इस पर हम काम कैसे करते हैं, किस तरह का काम करते हैं, इसका हमने एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन देखा है। और अगली वीडियो से यहाँ पर हम कंटिन्यू करेंगे आगे की चीज़ें जो इसमें सिलेबस में दी गई हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.